जीवाना में एक दिवसीय किसानों की कारेसाला का हुआ आयोजन जीवाना कस्वे में एक दिवसीय किसानों की कारेसाला का आयोजन हुआ जिसमें किसानों को अनार की पैदावार, अनार की खेती, अनार में होने वाली बिमारियों के बारे में विस्तार से बीटी गोरे ने जानकारी दी, आपको बता दें कि बीटी गोरे अनार के बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी रखते हैं, उन्होंने किसानों को विस्तार से अनार के बारे में जानकारी दी, कारे साला का शुबारम मासारदे की तस्वीर के श्मक्षती प्रश् सब्सक्राइब कर जिवना सरपंस उत्म सिंग दवेशा ने किया सिंटेशिस उत्रा इजिस कव हो जाता अट्वाटिक लिए यहां तक समझ में आ रहा है है पूस्ट सब्सक्राइबिलिटी जो है वह है पातोजन यह है पातोजन आपके खेत में ज्यादा डीटेल हो रहा है क् हलो है उतना नहीं बीच में यह बाबा ऊप रहे बीच में जा रहे है कि तो ठीक है मैं मेरे दिमार को बोल देता हम उठेक आई कितने होटाइब क्यों है तक वही आपी चार बजे ते क्या पुड़ा है दूसरा है बीमारी पातोजन मतलब क्या बीमारी आपके खेत में जब अनार का पौदा नहीं था तब अनार की जितनी भी बीमारी आज आप देख रहे हो वह थी क्या नहीं थी तो इसी से नहीं था तो पहले जो अनार का पौदा आपके यहां पे आया उसके साथ में कौन-कौन सी बीमारी लाया और जैसे मेरे खेत में जोड़ने आए उसके और वो आपके केत में आ गया Side आपके यहा पे यह साइक्लोन अया और 25 क्यूमीटर पे किसके गार्डन में बेंटिरो बाइट था यह साइक्लोन र साइक्लोन के साथ में यो बाइस만 possibilis राईए और यह तहला दास रातिक के गार्डन उसके साथ में 25 km तक आपके गाड़न में आया और आपके फक्ते पूंदे इतनी हिले जखन हो गई उसने से अत्र भूज गया प्राफोजें नाया आपके खेत में बूटिंग का लेज़्टीम आया कटिक वहाँ और उटकी कईची कहां पे इस्तमाद दिया ने को सब इचिस उसको लगा होए कुछ पता नहीं और आके वरा बटक ठीटव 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 थीए आतके आपके आपके आप सब्सक्यों को रहाँ चलो चुँआ मेरे गाड़न में चलो मेरे गाड़न में चलो सब लोग उसके पीछे पल भाढ़ रहे और वो या घाणन में जाया रहा है, उसके जूदे, उसके जूदे, वो घाणन में जुतर भी भीमारी Mormon के उपर साथ में ले रहे हैं। वो ये वोठी को आख लग रहा हैं, ये भोमके अंपो शर्ट लग रहा है और दूषरी के गाणन में जाकर, हूए Kevin लम्हे बीक क्राः और में भीबी विमारी खील आए वारीश की सियर्म में जो तने विजिटर्स कं कर सकते हुनों अने मरें लेयुन ख़रा रहा हुआ। मुझे मेरे दोस्त का लाना आए। आप गोस्ट में ळील्ट भी है, गोस्ट के बगीचै में गोस्ट में पैटलियों। दाहिट भी है। उसका में लाया, मेरे खSteveड में इस्तवाल किया। उसके पैटल के साथ में रोडर के साथ में डिज में गेल्गें ले लाया। एं्ट्री। automate कहा से आएlynn? बीमारी जणब नहीं निती वो यहां से तो भी आनी पड़ती है पिर येक फल आपका मीचे गिरेगा येक फल आपका मीचे गिरेगा और उसके उपर यतनी भंकस, यतनी बेक्टेरिया है और उसी को आपने दी दिया पीच में और होटा विटर करके फिर्टी में धार दिया नेच की अब जैसे ही वही पे बारिश आएगा ये पूरा का पूरा भेलेगा और फिर आपके हापी बजा ही बजा इस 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 समय में आ रहा है एक चित और याद रखना मेरे साथ रहो आपने अरार का पहिला बहार लिया आपने अरार का तीसरा बहार लिया तब तब आपके घेत में सभी बीमारी दिखना चालू होता है सभी बीमारी दिखना चालू होता है आप भजी साइन से उसको अच्छी तरह से कंट्रों करते हो आगर आपने पहले बहार से साथवे बहार तक अच्छी तरह से सुनो अगर आपने पहले बहाद से साथने बहाद तर अगर clean cultivation माइनेज नहीं किया clean cultivation मतना तुमी का जितना भी material है नीचे पड़ा हुआ बहाद लेके जाओ जला दीजिये जो भी भण नीचे पड़े है यह सब भण collect करो और भाद जाके जला दीजिये इसको मैं बोल रहा हूँ, clean cultivation. आगर आपने पहले साथ बहार clean cultivation नहीं किया, तो साथ बहार तर आपके यहां पे फंजी सही काम करेंगे. अच्छी तरह से सुनो, जो भी दवा आप इस्तमाल करते हो, यह काम करेंगे. और हर साथ आपके यहां पे, वो डिजीज, 10%, 20%, 30% क्लाइमिटी केंडिशन कैसी है, और आपका मैनेजमेंट कैसा है, वो इस सबसे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है. और साथ वे साल कर, जो नीचे पड़े होए पते, नीचे पड़े होए फल, आपके मिट्टी में इतने जा रहे हैं, क्योंकि आप रोटा वेटर दर के मिट्टी में डाल रहे हैं, साथ साल के बाद, आपके यहां पे, कोई भी प्रोड़क्ट आप नहीं करेगा. जितनी जादा फीमारी, उतना पाउटा विक, और जितना पाउटा विक होगा, उसके अंदर कोई भी दवा की सिस्टेमिसी की उतनी नहीं मिलती, इसी जिए साथ साथ के बाद आपको रिजर्ट कम बिलते हैं, दवा कोई डिप्रिकेंट नहीं है, दवा कोई कम, कॉंसेक्र जितने भी नीचे पन गिरे होएं, सबको उफाओ, बाहर जाके चला जी, और रिक्वेस्ट भी ही, रोल के बाजू में, कैनल में डाले में नहीं डाला, वही पिडाएंगे और वही पादी आपका जाता है जुसरी के गारन में, आपका भीमारी उसके यहां भी जाएगा, इ तो गोई आज सा गया, तो फिर दावन का एड़ा होंगा, इतर से पाद उसके खेंट में जाता है, उसके यहां पर आएगा, तो प्रक्चेस किलोमेटर से आ सकता है, तो पांसों फिर से आ सकता है आपके आपे, आज नगर आपको पी तो बढ़ता ही है, ठीकर ना, ग्लीम क आपको